Hello investors and traders, welcome back to my channel. चलिए स्टार्ट करते हैं आज के इस एपिसोड के साथ। आज के इस एपिसोड में आप हम लोग बात करेंगे STANDARD INDUSTRIES के बारे में। थोड़ी सी आवाज़ आपको लो आएगी आज के दिन फिर भी, क्योंकि गला ख़राब है, ठीक होने का नाम नहीं ले रहा है। खैर, अब यहाँ पे फिलहाल अभी एक जने का कमेंट आया था, उन्होंने पूछा था कि STANDARD INDUSTRIES के साथ क्या करना चाहिए। उन्होंने 61 के भाव पे यहाँ पे खरीदा है, 61 के भाव पे खरीदा और अभी कंपनी चल रही है 23 के आसपास। तो अभी यहाँ पे कंपनी का पहले अगर बिजनेस मॉडल हम लोग समझे तो यहाँ पे बिजनेस कंपनी 2 से 3 तरह के करते हैं और कंपनी के businesses over a period of time देखोगे तो कई बार चेंज भी हुआ। जब कंपनी अपने बिजनेस चेंज करती है, अपने परसेंटेज ऑफ रेवेन्यू बार बार शिफ्ट होता रहता है एक बिजनेस से दूसरे बिजनेस में। जैसे पहले कभी को मान लेते हैं कि टेक्सटाइल इंडस्ट्री से पैसा आ रहा है, फिर आज के समय में देखोगे कि कंपनी यहाँ पे लैंड लीज पे दे रही है, उससे पैसा आ रहा है। तो ये जो चेंज होता रहता है, ये शिफ्ट होता रहता है, वो बिजनेस के लिए हेल्दी नहीं होता है। इसका मतलब मैनेजमेंट नहीं डिसाइड कर पा रही कि मैंने वो मतलब कंपनी पर्टिकुलर एफिशिएंट के स्पेस में है। तो इसलिए थोड़ा सा आरओई और आरओसी दोनों ये लेवल के आपको थोड़े से लो देखने के लिए मिलेंगे। कंपनी डिविडेंड बहुत ज़्यादा पे कर रही है। अगर 150 करोड़ की कंपनी अगर आपको डिविडेंड दे रही है तो कहीं ना कहीं कंपनी में कुछ ना कुछ गड़बड़ है, क्योंकि अगर कंपनी के पास ग्रो करने के लिए स्पेस होता तो वो आपको डिविडेंड ना देती, वो री इन्वेस्ट करती है अपने बिजनेस के अंदर ताकि वो और तेजी से ग्रो कर पाए और अल्टीमेटली आपको ज़्यादा रिटर्न बना पाती फिर वो। अभी यहाँ पे सेल्स ग्रोथ देखोगे तो फ्लैट है ऑलमोस्ट, प्रॉफिट ग्रोथ देखोगे तो यहाँ पे नेगेटिव के अंदर है मेजरली, और मार्जिन यहाँ पे 69% की। अब इतनी मार्जिन होने के बाद भी यहाँ पे लॉस कर रहे हैं कंपनी में, वो थोड़ा सा हम लोग को नीचे देखना पड़ेगा। अब यहाँ पे एक चीज़ देखना कि यहाँ पे सेल का कोई एज सच पर्टिकुलर स्टैंडर्ड नहीं है, कभी भी ऊपर कभी भी नीचे जा रही है इनकी सेल्स, तो ये हमारे लिए एक बड़ी नेगेटिव बात है। सेल्स को अगर यहाँ पे देखा जाए तो 10 करोड़ से 10 करोड़ चलती आ रही है, यहाँ पे अचानक से सेल्स बढ़ी यहाँ पे, क्योंकि अब मेजरली देखोगे लीज के बिजनेस में तो लीज में एक एग्रीमेंट होता है कि लीज खत्म होने के बाद एक ऑप्शन मिलता है कि जिसको आपने लीज पे दिया है उसको एक ऑप्शन देते हो आप कि आप at the end of the period आप लोग लैंड खरीद भी सकते हो अगर चाहो तो। तो वो हो सकता है ऑफर इनको मिला हो, तो यहाँ पे सेल्स एक साल में बढ़ते नजर आई है। यहाँ पे प्रॉफिट भी उन्होंने पोस्ट किया था, अभी भी प्रॉफिट पोस्ट कर रहे हैं और पिछले कई साल से जो लॉस किया था वहाँ से तो रिकवरी देखने के लिए मिली है, बट सेल्स में बहुत ज़्यादा कोई अपसाइड देखने के लिए हम लोग को नहीं मिल रहा है। अब यहाँ पे नीचे आओगे तो आपको शेयर होल्डिंग पैटर्न्स 20 से 20 पे मिलेगी, प्रमोटर्स की होल्डिंग बहुत कम है। एफ आईज यहाँ पे कोई पर्टिकुलर आपको बड़ा नाम देखने के लिए नहीं मिलेगा, ये सिर्फ एक सिंगल एन आर आई है जिनकी यहाँ पे होल्डिंग बनी हुई है। तो ये अभी फिलहाल इसको हम नेगेटिव मानते हैं जब किसी 1% की होल्डिंग इतनी ज़्यादा बढ़ जाती है और वो भी बाहर से जब पैसा आ रहा होता है, मतलब इनडायरेक्ट वे में। अब यहाँ पे डी आईज और पब्लिक की होल्डिंग देखोगे तो पब्लिक की होल्डिंग 36% के आसपास है, जो कि फिलहाल अभी ज़्यादा है प्रमोटर से, तो ये थोड़ी सी एक देखने वाली बात होगी। अब यहाँ पे फिलहाल पूछा जाए कि यहाँ पे हम लोग को बाइंग करनी चाहिए कि नहीं, यहाँ पे अगर देखोगे तो कंपनी काफ़ी समय से साइडवेज मार्केट में जा रही है। तो एक चीज़ देखो कि कंपनी की जो प्राइस होती है वो कंपनी अपनी अर्निंग्स को फॉलो करती है। कंपनी अर्निंग्स अगर आपको नहीं दे पा रही है ओवर पीरियड ऑफ टाइम, तो कोई हमारे पास ऐसा रीज़न नहीं है यहाँ पे ये मानने का कि कंपनी यहाँ पे और अच्छा परफॉर्म करेगी और अच्छे यहाँ पे रेवेन्यू क्रिएट करके लाएगी।
तो जब तक ये नहीं हो पा रहा है कंपनी के अंदर आप लोग बहुत कोई बड़ा अपसाइड देखने नहीं वाले हो, कंपनी आउट परफॉर्म नहीं करेगी मार्केट के अंदर। तो यहाँ तो या तो मार्केट साइडवेज रहेगी या डाउन साइड रहेगी। तो बेटर ये रहेगा कि ऐसी कंपनी से आप लोग थोड़ा सा अपना अगर पैसा है तो निकाल के किसी अच्छे FUNDAMENTAL वाले कंपनीज में लगाए, वहाँ पे आपका पैसा रिकवर भी हो सकता है और रिकवर होने के बाद मल्टीफोल्ड टाइम्स बढ़ भी सकता है। बट ऐसी कंपनी में पैसा लगा के बैठे रहेगा कोई बहुत मेजर फायदा नहीं मिलेगा। और हम लोग तो एन वाले लेवल से जब से यहाँ पे इसने रेजिस्टेंस लिया था तब से हम लोग डिस्कस कर रहे हैं कि यहाँ पे इसको अगर आपके पास है तो आप बेच सकते हो, क्योंकि यहाँ पे एक ऑलमोस्ट अगर देखो तो सेम लेवल से ट्वाइस यहाँ पे रिजेक्शन लिया था, यहाँ पे डोजी बनाया था, सेकंड कैंडल यहाँ पे रेड थी, फिर उसके बाद हम लोग ने यहाँ पे डिस्कस कर लिया था कि यहाँ पे उसको हम लोग को बेच के निकल जाना चाहिए था, क्योंकि कंपनी के ना ही FUNDAMENTAL अच्छे हैं ना ही कंपनी के टेक्निकल्स अच्छे हैं। सर्किट से ऊपर जाता है, सर्किट्स में नीचे जाता है, तो अगर डाउन साइड जाएगा तो फंस जाओगे, निकलने के चांसेस भी कभी-कभी कम रहेंगे। तो अभी कोई यहाँ पे हमें लगता नहीं खास मोमेंटम आने वाला, तो उसको देख के समझते हैं आप लोग यहाँ पे अपने पोजीशन कैसे मैनेज करना है आप लोग खुद ही समझ सकते हो। बट मेरा ओपिनियन यहाँ पे ये रहेगा कि यहाँ पे प्रॉफिट बुक करके या लॉस बुक करके निकलना चाहिए, दूसरे किसी अच्छा FUNDAMENTAL वाले कंपनी में आप लोग निवेश कर सकते हो। अभी फिलहाल इसी के साथ चलेंगे, मिलेंगे अगले वीडियो में। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर सब्सक्राइब सब कर देना, बेल आइकन वाली नोटिफिकेशन बटन जरूर दबाना और अपना कैपिटल सेफ रखना। Okay bye.